Morning scholars, grade 2 की हिंदी की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अपने घर में स्वस्थ होंगे एवं सुरक्षित होंगे। तो चलिए आज के पाठ की हम शुरुआत, आज के लेसन की हम शुरुआत अपनी वर्तिका से करते हैं। और हाँ, एक उम्मीद आपसे ये भी है कि आपने जो पिछले वीडियो में हमने जो पहली कविता पढ़ी थी उसके कठिन शब्द, शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर अपनी कॉपी में अच्छी तरह से सुंदर अक्षरों में लिख लिए होंगे। तो चलिए वर्तिका की शुरुआत करते हैं। आप सभी पेज नंबर 5 खोलिए। वर्तिका का जो पहला पार्ट है वो है भाषा। भाषा क्या होता है बेटा? अपने मन के भावों को प्रकट करने का एक साधन होता है, है ना। तो चलिए भाषा की परिभाषा पढ़ते हैं, भाषा के प्रकार पढ़ते हैं इस पाठ में। और हाँ, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी उंगली रखकर मेरे साथ आगे दोहराते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भाव विचार का ज्ञान कराए वह माध्यम भाषा कहलाए। बच्चों, हमारे मन में उठने वाले भाव और जो विचार है उनका जो हमें ज्ञान कराता है, वो जो हम प्रस्तुत करते हैं, दूसरों के सामने लाते हैं, उसी को भाषा कहा जाता है। तो चलिए भाषा की परिभाषा देखते हैं। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने भावों या विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तथा दूसरों के भावों और विचारों को समझते हैं। तो स्कॉलर्स, भाषा एक साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन के भावों को दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरों के मन के जो भाव हैं वो हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो भाषा हमारे मन के भावों को प्रकट करने का एक साधन है। चलिए आगे पढ़ते हैं।
भाषा के रूप। निम्नलिखित चित्रों को ध्यान से देखो। उनके नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ो और समझो। तो बच्चों, नीचे कुछ चित्र दिए हुए हैं, तो चलिए इन चित्रों के नीचे कुछ वाक्यों भी दिए हुए हैं, तो इन वाक्यों को हम पढ़ते हैं और इन्हें समझने की कोशिश करते हैं। एक एक वाक्य पढ़ेंगे, ठीक है। नानी कहानी सुना रही है। दादाजी पत्र लिख रहे हैं। रीना गीत सुना रही है। अंकित पुस्तक पढ़ रहा है। तो बच्चों, जैसे पहले पिक्चर में, पहले चित्र में नानी बच्चों को कहानी सुना रही है, तो वो बोलकर अपने भावों को प्रकट कर रही है, है ना। दूसरे चित्र में दादाजी लिख रहे हैं, तो दादाजी अपने मन के भावों को कैसे प्रकट कर रहे हैं? हाँ, लिख कर प्रकट कर रहे हैं। तो बोलकर लिखकर हम अपने अपने भावों को प्रकट कर सकते हैं। आगे पढ़ते हैं। हम दूसरों के विचारों को सुनकर अथवा पढ़कर समझते हैं। भावों और विचारों को दो प्रकार से प्रकट किया तथा समझा जाता है। पहला कहकर अथवा बोलकर और सुनकर, दूसरा लिखकर और पढ़कर। तो बच्चों, हम बोलकर, सुनकर अपने भावों को प्रकट कर सकते हैं या दूसरों के भावों को समझने की कोशिश कर सकते हैं और लिखकर और बोलकर, पढ़कर, लिखकर भी हम अपने भावों को प्रकट कर सकते हैं और दूसरों के भावों को जानने की कोशिश कर सकते हैं। तो अब अपना पेज पलटिए, पेज नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। विश्व में अनेक भाषाएं प्रचलित हैं। हमारे देश में हिंदी का प्रयोग सबसे अधिक होता है। हिंदी हमारे देश की राजभाषा है। तो स्कॉलर्स, हमारे देश में बहुत सी भाषाएं बोली जाती है। विश्व, पूरे विश्व में बहुत सी भाषाएं बोली जाती हैं और हमारे देश में हिंदी भाषा का सबसे अधिक प्रचलन होता है। तो हिंदी हमारी राजभाषा हुई, क्योंकि सामान्य वर्ग में हिंदी ही बोलचाल का एक प्रमुख साधन है। हिंदी भाषा ही बोलचाल का एक प्रमुख साधन है। अब आगे भाषा के प्रकार पढ़ते हैं। भाषा के प्रकार। भाषा तीन प्रकार की होती है। मौखिक भाषा, लिखित भाषा, सांकेतिक भाषा। तो स्कॉलर्स, भाषा तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। एक मौखिक भाषा, दूसरी लिखित भाषा और तीसरी है सांकेतिक भाषा। तो चलिए इनकी परिभाषा पढ़ते हैं और इनका अर्थ समझने का प्रयत्न करते हैं। पहली है मौखिक भाषा। जब हम अपने मन के भावों को बोलकर प्रकट करते हैं उसे मौखिक भाषा कहते हैं। तो स्कॉलर्स, जब हम अपने मन के भावों को बोलकर प्रकट करते हैं तो उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे मैं आपको अभी वीडियो के द्वारा यानी बोलकर पढ़ा रही हूँ, है ना, कुछ लिख नहीं रही हूँ, सिर्फ बोलकर पढ़ा रही हूँ। मैं अपने मन के भावों को आपके सामने बोलकर प्रकट कर रही हूँ, तो ये भाषा का पहला रूप हुआ, है ना। ठीक है, अब दूसरा प्रकार पढ़ते हैं, लिखित भाषा। जब हम अपने मन के भावों को लिखकर प्रकट करते हैं तो उसे लिखित भाषा कहते हैं। तो स्कॉलर्स, जब हम अपने मन के भावों को लिखकर प्रकट करते हैं, जैसे क्लास में टीचर आपको ब्लैक बोर्ड पर कुछ लिखकर, ग्रीन बोर्ड ब्लैक बोर्ड पर कुछ लिखकर पढ़ा रही है, तो वह लिखित भाषा का रूप हुआ। कभी-कभी क्या होता है, हमें अपनी माता-पिता या अपने गुरुजनों के प्रति कुछ अच्छे भाव होते हैं, तो हम कुछ लिखकर उन्हें अपने भावों को प्रकट करते हैं, है ना। तो ये क्या हुआ, लिखित भाषा हुई। भाषा का कौन सा रूप हुआ, लिखित भाषा। अब चलिए पढ़ते हैं आगे भाषा के तीसरे प्रकार की ओर, जो है सांकेतिक भाषा। जब हम अपने मन के भावों को संकेत के माध्यम से प्रकट करते हैं तो उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं। तो बच्चों, कभी-कभी क्या होता है, ना बोलकर ना लिखकर हम अपने भावों को प्रकट करते हैं। कैसे? इशारों के द्वारा, है ना। तो ये संकेत यानी इशारे, तो इन इशारों को ही, इन इशारों वाली भाषा को ही सांकेतिक भाषा कहा जाता है, जिसमें ना हमें बोलकर या लिखने की ज़रूरत पड़ती है, सिर्फ हम अपने इशारों से ही अपने भावों को दूसरों की तरफ प्रकट कर सकते हैं। तो देखा आपने, भाषा के तीन प्रकार हैं। कौन से हैं? मौखिक भाषा, लिखित भाषा और तीसरी है सांकेतिक भाषा। वेरी गुड चलिए आगे बढ़ते हैं। लिपि। भाषा को लिखने के लिए जिन संकेतों का उपयोग किया जाता है उन्हें लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। तो बच्चों, कोई भी भाषा, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, उर्दू हो, कोई भी भाषा हो, उन्हें लिखने के लिए एक विशिष्ट लिपि का प्रयोग किया जाता है, है ना। तो एक संकेतों का उपयोग किया जाता है, इन संकेतों को लिपि कहा जाता है। और हिंदी जो हमारी राजभाषा है वह देवनागरी लिपि में लिखी गई है। कौन सी लिपि में लिखी गई है? वेरी गुड, देवनागरी लिपि में लिखी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। व्याकरण। किसी भाषा को शुद्ध रूप में लिखने और बोलने का ज्ञान कराने वाले विशेष ज्ञान को व्याकरण कहते हैं। बच्चों, जब कोई भी भाषा होती है उसका शुद्ध रूप का ज्ञान देने वाली जो विद्या होती है उसे ही व्याकरण कहते हैं। अगर हमने नियमों का ठीक से पालन नहीं किया, यानी भाषा के कुछ नियम होते हैं, अगर हमने उन नियमों का ठीक से पालन नहीं किया तो अर्थ का अनर्थ भी हो सकता है। तो इन नियमों का ज्ञान देने वाली विद्या को ही व्याकरण कहते हैं। उम्मीद करती हूँ यह पाठ आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए इसी वीडियो में इसी पाठ से जो संबंधित इसका अभ्यास कार्य है उसे भी पूरा करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट पेज में आइए, पेज नंबर सात पे प्रश्न दो है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। क, हमारे देश में डैश का प्रयोग सबसे अधिक होता है।
आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं बच्चों, हिंदी और अंग्रेजी। तो हमारे देश में कौन सी भाषा का सबसे अधिक प्रयोग होता है? वेरी गुड, हिंदी। तो आपको उस ब्लैंक में हिंदी लिखना है। आगे बढ़ते हैं। भाषा के लिखित रूप को डैश भाषा कहते हैं। आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं बच्चों, लिखित और मौखिक। तो भाषा के लिखित रूप को कौन सी भाषा कहा जाता है? वेरी गुड, लिखित भाषा कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। भारत की राजभाषा डैश है। आपको दो उत्तर दिए हैं, इनमें से एक उत्तर सही है, अंग्रेजी या हिंदी। भारत की राजभाषा कौन सी है? वेरी गुड, हिंदी। आगे बढ़ते हैं। हिंदी भाषा की लिपि डैश है, रोमन या देवनागरी? वेरी गुड, देवनागरी। उम्मीद करती हूँ आप सभी ने ब्लैंक में सही उत्तर लिखे होंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने रचनात्मक कार्य की ओर। नीचे दिए गए चित्रों को देखो और बताओ कि ये भाषा के किस रूप का उदाहरण है। देखिए क, एक लड़का माइक में कुछ बोल रहा है, तो ये भाषा का कौन सा रूप हुआ? वेरी गुड, मौखिक भाषा। तो आपको वहां मौखिक भाषा लिखना है। अब देखिए ख, एक लड़की कुछ कॉपी में लिख रही है, ये भाषा का कौन सा रूप हुआ? वेरी गुड, लिखित भाषा का रूप हुआ। भाषा का कौन सा प्रकार है? लिखित। तो वहां क्या आएगा? लिखित भाषा। ग देखिए, एक लड़का कुछ पढ़ रहा है पुस्तक से, भाषा का कौन सा रूप हुआ? मौखिक रूप। कौन क्या आएगा वहां? मौखिक भाषा। अब देखिए आगे, शिक्षिका क्लास में बच्चों को इशारों से शांत रहने के लिए कह रही है। तो ये भाषा का कौन सा रूप हुआ? सांकेतिक भाषा। वेरी गुड बच्चों, उम्मीद है आप सभी ने इस पाठ को अच्छे से समझा होगा। तो आपको करना क्या है, जो पेज नंबर सात पे जो इसका अभ्यास कार्य है उसको अच्छे से लिखना है, उसके उत्तर, और एक बार फिर से इस पाठ को अच्छे से पढ़ना है। तो इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक अच्छी आदत सीखते हैं। अपने घर में जो भी हमारे बड़े हैं उनका हमेशा हमें आशीर्वाद लेना चाहिए, ताकि उनका आशीर्वाद हमेशा हम पे बना रहे और हमेशा हम खुश रहें। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए। गुड डे बच्चों।